तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैसे आप इस fire boltt celsius smart watch को स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर्स, खुद का फोटो सेट करना, कॉलिंग नोटिफिकेशन, सब कुछ कैसे आप सेट कर सकते हो, कंप्लीट इसको यूज़ कर सकते हो, इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो कर दीजिए लाइक। सो चलिए चलते हैं हम फटाफट इसको कनेक्ट करके यूज़ कर कैसे करते हैं देखते हैं। सो चलिए बात करते हैं कैसे स्मार्टफोन से कनेक्ट करके यूज़ करना है। सबसे पहले बिना कनेक्ट किए क्या क्या यूज़ कर सकते हो, तो कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करके यहाँ से ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से पावर सेविंग मोड, यहाँ से जो है मेन्यू व्यू चेंज कर सकते हो, सेटिंग में जा सकते हो। सेटिंग में यहाँ पे डिस्प्ले पे जाने के बाद ऑटो स्लीप कितने सेकंड बाद डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए वो यहाँ पे सेट कर सकते हो। वॉच फेसेस यहाँ से चेंज कर सकते हो, menu view, quick view, raise to wake वो, वो ऑन ऑफ कर सकते हो। वाइब्रेशन का इंटेंसिटी जो है कितना तेज वाइब्रेट होना चाहिए वो यहाँ से सेट कर सकते हो। डी एन डी मोड, यहाँ से लो पावर मोड, और यहाँ पे सिस्टम पे जाके जो है यहाँ से restart power off and reset कर सकते हो। अबाउट में जाके यहाँ से क्यू आर कोड पे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। और बैक आते हैं तो यहाँ पे अगर डिस्प्ले पे आप टैप करके रखोगे तो कुछ इस तरीके से आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। इस साइड अगर आप स्लाइड करोगे एंड प्लस पे क्लिक करके आप जो है यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें जो है देखने के लिए मिल जाएंगी, वो यहाँ से ऐड कर सकते हो। यहाँ से जो आप नीचे कैलकुलेटर का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा वो भी ऐड कर सकते हो। बैक आते हैं, इस साइड आप जो है मैसेजेस वगैरह देख पाओगे जो कि अभी मैं दिखाने वाला हूँ कनेक्ट करके। यहाँ पे आप रिसेंट यूज्ड ऐप देख सकते हो, यहाँ पे डेट देख सकते हो, यहाँ से बैटरी एंड ये जिस चीज़ है जो है यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ से आप मेनू में जा सकते हो, तो यहाँ से क्लिक करके आप मेनू में जाते हैं। मेनू में जाने के बाद देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, म्यूजिक कंट्रोल देखने के लिए मिल जाता है, टाइमर का यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे आपको देख सकते हो अलार्म ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से आपको कैलकुलेटर देखने के लिए मिल जाता है, साथ ही में यहाँ से चार गेम्स देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि प्ले कर सकते हो। ऑल्सो बात करते हैं यहाँ से भी आप सेटिंग में जा सकते हो एंड और भी फीचर्स जैसे कैमरा कंट्रोल भी देखने के लिए मिल जाता है। ऑल्सो बात करें तो देख सकते हो हेल्थ रिलेटेड फीचर्स भी यहाँ से आप एसेस कर सकते हो, जैसे कि ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग, यहाँ से जो आप हार्ट रेट मॉनिटरिंग, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। एक और चीज़ बता दूँ, अगर यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको टेम्परेचर मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन जो है देखने के लिए मिल जाता है। ये सारी चीज़ें जो आप वॉच से यूज़ कर सकते हो बिना कनेक्ट किए। अब कनेक्ट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से ये दा फिट करके ऐप है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हो मैंने डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है एंड ओपन करने से पहले आपको एक चीज़ चेक चेक कर लेना है, आपके फ़ोन का ब्लूटूथ एंड जो है लोकेशन वो ऑन होना चाहिए। तो देख सकते हो फ़ोन का हमारा ब्लूटूथ एंड लोकेशन ऑन है। उसके बाद आपको यहाँ से सिंपली अपना प्रोफाइल सेट कर देना है, यहाँ उसके बाद यहाँ पर राइट पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे अलो कर देना है। अलो करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, आपको बीच वाले पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ऐड ए डिवाइस पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद वाइल यूजिंग the app, इतना करने के बाद देख सकते हो सर्चिंग स्टार्ट हो गया है। एंड यहाँ पे देख सकते हो हमारा स्मार्ट वॉच आ चुका है। ये आप कैसे पता करेंगे, यहाँ से अगर हम आएंगे एंड सेटिंग में जाएंगे एंड सबसे नीचे यहाँ से अबाउट में जाएंगे। अबाउट में अगर हम वर्जन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है B F B S W zero five nine. तो देख सकते हो ये हमारा स्मार्ट वॉच यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद हमें क्या करना है, सिंपली इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया है, कनेक्टिंग स्टार्ट हो गया एंड देख सकते हो कनेक्टेड हो गया है। यहाँ इतना होने के बाद आपको थोड़ी देर वेट करना है, ठीक है, कोई कहीं भी क्लिक नहीं करना है, आपको थोड़ा सा वेट करना है। एक यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा, उसका आपको वेट करना है। सो यहाँ से हम वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। सो यहाँ पे देख सकते हो ब्लूटूथ से अभी तक कनेक्ट नहीं हुआ है। ये अभी हमारा स्मार्ट वॉच जो है सिर्फ और सिर्फ हमारे ऐप से ऐप से कनेक्ट हो गया है, ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हुआ है। सो यहाँ पे देख सकते हो बहुत ट्रायल के बाद भी ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हुआ। तो यहाँ पे कोई भी टेंशन आपको नहीं लेना है, क्या करना है आगे कैसे वो मैं आपको सबको वीडियो में आगे बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वॉच फेसेस का ऑप्शन है। यहाँ से आप एडिट का एक ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे आप एडिट वाले पे क्लिक करके एंड उसके बाद अगर आप सबसे लास्ट में आते हैं, यहाँ से चूज फ्रॉम एल्बम पे अगर आपको क्लिक करना है, यहाँ से क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ से हमने क्लिक किया एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का फोटो गैलरी ओपन होगा। यहाँ से जो फोटो आपको सेट करना है स्मार्ट वॉच पे वो सिलेक्ट करके यहाँ पर राइट कर देना है। राइट करने के बाद सेव कर देना है। सेव करते ही कुछ इस तरीके से आ, आ, आप खुद का फोटो सेट कर सकते हो। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे one percent, two percent and ये हंड्रेड परसेंट होता ही हमारा फोटो स्मार्ट वॉच पे सेट हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 80 परसेंट होने वाला है एंड 100 परसेंट जैसे ही होगा हम देखेंगे हमारा खुद का फोटो जो है स्मार्ट वॉच पे सेट हो जाएगा। एंड इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक ध्यान से आप देखिएगा एक एक चीज़। सो यहाँ पे देख सकते हैं फोटो कुछ इस तरीके से हम अपना सेट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे से फोटो सेट हो गया है। उसके बाद और भी वॉच फेसेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर हम सबसे लास्ट में आते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं प्लस वाले पे, तो यहाँ से काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि क्लाउड बेस्ड हैं। एंड उस पर आप क्लिक करके एंड सिंपली अगर आप डाउनलोड पर क्लिक करोगे तो ये वो यहाँ पे सेट होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी के साथ अगर हम बैक पे आते हैं एंड <clears throat> back आने के बाद देख सकते हो यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं एंड कॉल वगैरह जो फ़ोन का है इसको अगर हम एनेबल करते हैं, यहाँ से ऑलो कर देंगे, ऑलो का एक ऑप्शन आएगा। तो अगर अभी हम कॉल का नोटिफिकेशन चाहें तो वो नहीं रिसीव होगा, यहाँ पे कॉल का नोटिफिकेशन नहीं आएगा क्योंकि ब्लूटूथ से अभी पेयर नहीं हुआ है। तो आपको क्या करना है, कॉल का नोटिफिकेशन कैसे आएगा, तो आपको सिंपली नोटिफिकेशन एसेस यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी छोटा सा लिखा हुआ है नोटिफिकेशन एसेस, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं नोटिफिकेशन एसेस पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। उसके बाद इसमें आपको da fit app को सिलेक्ट करना है। Da fit app को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ऑलो नोटिफिकेशन एसेस, इसको ये अगर आपको डिसेबल रहेगा कुछ इस तरीके से तो इसको आपको एनेबल कर देना है, ठीक है। यहाँ से ऑलो करके कुछ इस तरीके से एनेबल करके आपको बैक आ जाना है। उसके बाद हम देखेंगे कॉल का नोटिफिकेशन, आप देख सकते हो ब्लूटूथ से पेयर नहीं है फिर भी कॉल का नोटिफिकेशन जो है रिसीव होगा। अभी मैं कॉल करके भी दिखाऊंगा। और ब्लूटूथ पेयर से इसमें इसलिए मतलब नहीं है क्योंकि ये कॉलिंग स्मार्ट वॉच नहीं है, तो जो जस्ट कॉल का नोटिफिकेशन आएगा तो ब्लूटूथ पेयर से कोई यहाँ पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। सो एक बार मैं कॉल करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं कॉल हमने कर दिया है दूसरे स्मार्टफोन से इस स्मार्टफोन पे।
एंड जैसे ही कॉल आएगा आप देख सकते हो कॉल आ गया है यहाँ पे। एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन रिसीव हो, होगा। एंड यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो एंड रिजेक्ट कर सकते हो। सो, यहाँ से हम रिजेक्ट कर देते हैं। एंड देख सकते हो ब्लूटूथ यहाँ से पेयर नहीं हुआ, फिर भी आप नोटिफिकेशन देख सकते हो। और अगर सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन चाहिए तो देख सकते हो जैसे व्हाट्सएप का मैंने ऑन किया है यहाँ पे, ऐसे ही आप इंस्टाग्राम का भी ऑन कर सकते हो जिसका भी सोशल मीडिया का चाहिए। तो फिलहाल मैं व्हाट्सएप का भेज के दिखाता हूँ। सो दूसरे स्मार्टफोन से मैंने भेज दिया इस स्मार्टफोन पे। एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके से जो है आप नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओगे जिस सोशल मीडिया का भी आप चाहो उसको आप यहाँ से भी जाके जो है आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। सो ब्लूटूथ कनेक्ट ना होने से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो स्मार्ट वॉच को। इसी के साथ अगर हम आगे बात करें तो आप कुछ इस तरीके से आप अलार्म को भी यहाँ से आप सेट कर सकते हो। एंड इसी अलार्म को जो है आप अपने स्मार्ट वॉच को यहाँ स्मार्ट वॉच से यहाँ से जो है ऑन ऑफ कर सकते हो। इसी के साथ हम अगर आगे बात करें तो एंड शटर बटन है, जो शटर बटन भी जो है आप यूज़ कर सकते हो आप अपने स्मार्ट वॉच को। कुछ इस तरीके से अगर आप क्लिक करोगे then जो है यहाँ पे फोटो जो है क्लिक होना स्टार्ट हो जाएगा। सो कुछ इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो ई कार्ड का एक ऑप्शन है, यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं उसके बाद आपको अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्यू आर कोड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको फोटोज़ में जाना है। फोटोज़ में जाने के बाद जो भी क्यू आर कोड आपको सेट करना है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से। एंड सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद यहाँ पे टाइटल लिख देना है। एंड टाइटल जो भी आपको लिखना है फ़ोन पे या फिर पेटीएम जो भी यहाँ पे लिखना चाहिए, जो भी क्यू आर कोड है वो यहाँ पे लिख देना है। एंड उसके बाद जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ से सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो आप, यहाँ से आप उस क्यू आर कोड को देख सकते हो, देख सकते हो कुछ इस तरीके से। और भी क्यू आर कोड चाहो तो यहाँ से प्लस पे क्लिक करके यहाँ से आप फिर फोटोज़ पे क्लिक करके एंड यहाँ पे और भी जो भी आप क्यू आर कोड चाहो यहाँ से ऐड कर सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको फिर से जो है टाइटल लिख देना है। सपोज यहाँ पे मैं पेटीएम लिख देता हूँ एंड कुछ इस तरीके से ओके करके सेव कर देना है। सो यहाँ पे दो हो गया। एंड यहाँ पे भी जो आप बैक आके दिखाता हूँ, यहाँ भी अगर हम जाएंगे तो दो क्यू आर कोड आपको शो करेगा, देख सकते हो कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो है आप दो दो क्यू आर कोड भी आप चाहो तो सेट कर सकते हो एंड कुछ इस तरीके से आप क्यू आर कोड को यूज़ कर सकते हो। एंड इसी के साथ बैक आते हैं, अदर्स का एक ऑप्शन है, यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं तो फाइंड my device का क्लिक करूंगा तो आपका डिवाइस जो है वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाएगा। टाइम फॉर्मेट को आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो ट्वेल्व आवर और ट्वेंटी फोर आवर में। वही बात करें तो do not disturb mode को ऑन ऑफ कर सकते हो। साथ ही में अगर हम आगे बात करें तो यहाँ से जो है आप और भी फीचर्स है जैसे कि कंट्रोल फ़ोन म्यूजिक, इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हो। बैटरी सेविंग मोड यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। लैंग्वेज यहाँ के भी इंग्लिश ही देखने के लिए मिलता है। ऑटो लॉक को यहाँ से भी आप मैनेज कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो स्मार्ट वॉच को, क्विक व्यू को ऑन ऑफ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ऑल्सो बात करते हो वेदर देख सकते हो, अगर वेदर मैंने ऑन कर दिया है एंड यहाँ पे अब जाऊँगा अगर मैं वेदर में So, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ एंड वेदर में जाता हूँ, देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप वेदर देख सकते हो। इसी के साथ अगर हम बात करें तो और भी कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। एक और बात करें तो अपग्रेड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करके चेक करते रहना है वीकली, यहाँ पे कोई अपडेट आता है तो अपडेट कर लेना है। कुछ इस तरीके से कंप्लीट स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। कोई भी क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हो। सो, आपने देखा कैसे इस fire boltt celsius smart watch को स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके एक एक फीचर यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर कोई क्वेश्चन होगा तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हैं। एंड I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद।